नमशकार मित्रों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एस्टरो मंदिर में तो आईए आज के वीडियो की सुरुआत करते हैं और जानते हैं पूरे बिस्तार से कि मेसरासी वालों का आज का दिन यानी की 2 जुलाई 2020 का दिन कैसा भी इतने वाला है आज के दिन आपके जीबन में क्या-क्या पडिवर्तन होगा क्या-क्या बदलाब होगा तो ये साड़ी बाते जानने के लिए वीडियो को आप सुने लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ दो जुलाई 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है दुआदसी नक्छत्र है अनुराधा पक्छ है सुक्ल पक्छ और दिन है गुरू बारे आज के दिन सुर्य उदय हो रहा है पंच बज के 27 मिनट में और सुर्यास्त हो रहा है साथ बज के 22 मिनट में रितू है वर्सा और आज का दिन काल है तेरह घंटे 55 मिनट 43 सिकेंड का महिना है आसाड़ आज के दिन सुब समय सुरू होता है 11 बज के 56 मिनट एम से 12 बज के 55 मिनट पी एम तक और असुभकाल सुरू होता है 10 बज के 5 मिनट एम से 11 बज के 1 मिनट एम तक और दुबारा है 3 बज के 40 मिनट पी एम से 4 बज के 35 मिनट पी एम तक राहुकाल सुरू होता है 2 बज के 9 मिनट पी एम से 3 बज के 54 मिनट पी एम तक और दिसा सूल है दक छिन दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग में त्रों इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुने सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके बैबाहिक जीबन के बारे में, मित्रों बैबाहिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानी रहेगा, नजयादा बिहतर, नजयादा खराब आज से पहले अगर आपके जीबन साथी के साथ आपका शमबन्ध खराब हो गया था, आपके जीबन साथी के साथ किसी बात को लेकर आपका नोक जोक हो गया था, तो आज के दिन अपने दामपत्ती जीबन को, अपने बैबाहिक जीबन को आप मजबूत करने का प्रयास करे इसके बाद है आपका कामकाज, बेपार, बेवसाई, मित्रों कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय अच्छा रहने वाला है आप में से जो भी लोग आज के दिन से नए काम की सुरुआत करना चाहते हैं तो नए काम को सुरू करने के द्रिष्टी कौन से आपका शमय आपका पूरा साथ देगा और इस कामकाज में आने वाले वक्त में आपको बहुत जियादा फाइदा होगा और आपका कामकाज आपका कारुबार बहुत जियादा बिहतर और शांदार हो जाएगा इसके बाद है आपका प्रेम संबंध मित्रों प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने रहेगा आज के दिन अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका के बीच आप किसी और विक्ती को इंटर फेयर बिलकुल भी न करने दें क्योंकि हो सकता है आज के दिन किसी और विक्ती के वजह से आप दोनों में थोड़ा बहुत बहस हो जाए थोड़ा बहुत नोक जोक हो जाए और इस वजह से आपका प्रेम शंबंध कमजोर हो जाएगा इसके बाद है आपका पाडिवाडिक जीबन तो पाडिवाडिक जीबन के दृष्टी कोन से आपका शम है अच्छा नहीं रहने वाला है आज के दिन आपके घर पडिवार में किसी और विक्ती के वजह से आपको तनाब का शामना करना पड़ेगा आपके घर पडिवार में आज के दिन किसी बिक्ती की जरूरतों के वजह से आपको दिक्कतों का शामना अवश्य करना पड़ेगा इसके बाद है आपका धन शंपती तो पैसों के दृष्टी कोन से आपका शमय अच्छा रहने वाला है आज के दिन अगर आप कहीं भी धन शंपती का निवेश करना चाहते हैं तो निवेश के दृष्टी कोन से आपका शमय आपका पूरा साथ देगा और इस निवेश के वजह से आने वाले वक्त में आपको फाइदा भी बहुत जयादा होगा इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को वाज माने के बाद आपका शमय बहुतर और शांदार होगा मित्रों उपाई बहुत ही जयादा शामानी है आज के दिन आप चांदी के गलास में पानी का सेबन करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आज के दिन आपको कहीं कोई समस्या नहीं होगी आज के दिन आपके लिए भाग्यशाली अंक है साथ यनी की सैबन आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है भुरा और सलेटी तो मित्रों यही था आपके आज के दिनका रासी फल इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर दें और वीडियो को आप हड़ जिगा सेयर कर दें धन्यवाद